जिबलेट ग्रेवी बनाने के लिए सबसे पहले तवे पर टर्की को पकाने के बाद रह गई ड्रिपिंग्स को एक बॉल में निकालकर शुरुआत करें। फिर ड्रिपिंग्स और फेट के अलग होने का इंतज़ार करें। जब आपको ऊपर फेंट दिखना शुरू हो जाए, उसे निकाल लें और बाद में इस्तेमाल करने के लिए उसे अलग रख दें। दो बर्नर के ऊपर मीडियम लो हीट पर एक रोस्टिंग पैन रखें और उसमें थोड़ा सा फेट डालें। फेट जितना ज़्यादा होगा, आपकी जिबलेट ग्रेवी उतनी ही ज़्यादा गाढ़ी बनेगी। फेट डालने के बाद उसमें आधा कप या चौंसठ ग्राम आटा को ब्राउन होने तक मिलाएँ, जिसमें करीब 10 मिनट का समय लगेगा। फिर उसमें चार कप या 946 मिलीलीटर सोडियम फ्री ब्रोथ मिलाएँ, जिसके बाद आधी ड्रिपिंग्स उसमें मिलाएँ। Gravy को पाँच मिनट के लिए या उसके गाढ़े होने तक लगातार चलाएँ और फेंटते रहें। फाइनली, काटे हुए जिबलेट और गर्दन के मीट को पैन में डालें और थोड़े से नमक और मिर्च के साथ सीजन करें।